नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं देसी उपचार चानल दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको चाय पत्ती के फायदे के बारे में बताएंगे आप सब ही लोग यह सोचते होंगे कि चाय बनाने के बाद बच्ची हुई चाय की पत्ती किस काम की मगर आज की इस आपको थोड़ी सी चाय पती को आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखनी होगा और उस पानी से आपको अपने बालों को धोना होगा इसके बाद आपके बाल मुलायम और चमकदार हो जाएंगे दूसरा फाइदा घंबले की खाद में इस्तिमाल अगर आपके घर में भी घंबले है और आप बाजार से खाद खरीदते हैं तो इसके लिए आपको बाजार जाने की जरूरत नहीं क्यूंकि आप चाय के बाद बच्ची हुई चाय की पती अपने घंबलों में डाल कर खाद के रूप में इस्तिमाल कर सकते हैं तीसरा फाइदा लकडी के फरनीचर को चमकदार बनाने में अगर आपके घर में भी लकडी का फरनीचर है और वेही काला हो चुका है या पुराना है तो इसके लिए आपको चाय के बाद बच्ची हुई चाय की पती लेनी है और से पानी मे भिगो कर उस पानी से अपने फरनीचर की पॉलिश कर देनी है ऐसा करने से आपका फरनीचर एकदम से नया और चमकदार बन जाएगा तो देखा दोस्तों चाय के बाद बच्ची हुई चाय की पत्ती के कितने फायदे हैं आगे से चाय की पत्ती को कभी भी मत भेजना अपने इस्तिमाल में जरूर ले लेना दोस्तों इनके अलावा भी चाय की पत्ती के काफी सारे फायदे हैं दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आएगी दोस्तों प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक करे और शेयर जरूर करे जिससे सभी को इसका फायदा मिल सके दोस्तों प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे जिससे आपको हमारी हर वीडियो मिल सके और दोस्तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है धन्य बात दोस्तो